नमस्कार दोस्तों मैं कमल बाठक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल हिलमेन मेडिकल में दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सर्विकल कैंसर यानि गर्बासे के कैंसर के बारे में दोस्तों सर्विकल कैंसर महिलाओं में होने वाले सबसे आम कैंसर में से दूसरे नंबर पर आता है यह इतना आम है कि हो सकता है आपके आसपास रिष्टेदार कलिक दोस्त या फिर आपके खुद के घर में हो और इस बात का पता उन्हें खुद भी मालूम नहो जिसकी वज़ है जानकारी की कमी और सर्म है दोस्तों पहली बार इंफेक्शन होने और उसे कैंसर में बदलने में कम से कम 10-15 साल का समय लग जाते हैं जरा सोचे अगर इस बीच हम कुछ लक्षण पर ध्यान दें तो इसे आसानी से रोका जा सकता है और इसका इलाज भी संभव है सर्विक लिटल कैंसर HPV human papilloma virus के कारण होता है यह उन महिलाओं को होने का खतरा रहता है जिन महिलाओं को कम ओमर में period आने स्टार्ट हो गए हो या फिर जिन महिलाओं का period का समय खत्म होने के बाद भी उन्हें bleeding की समस्या रहती हो उनको सकता है अन्प्रोटेक्टिव सेक्स करने के हो सकता है या धिर की पर्दिव स्ट छेयल देख निवां निचले से में अगर इस तरह की प्रॉब्लम किसी भी मेला को रहती है तो वो अपने डॉक्टर के पास जाए और इस बारे में खुल के बात करें जिससे कि डॉक्टर इस बीमारी का पता लगा सकता है और आपको सर्विकल कैंसर से बचा सकता है एर ये दो संड्विकल कैंसर का पता लगाने के लिए डॉक्टर कुछ टेस्टें करवाते है rejoice जैंसे कि पेप टेस्ट जिसे हम help के नामसे जानते है इस टेस्ट में कि साथ शय श्रूक्षी से कुछ के नाम से जानते हैं यहीं एक टेस्ट है और तीसे नमर क्याता है कोकोश़टे इस कोल्कोशकोप के द्वारा से लिक से नरे में एब नोनॉर्मल से यह को देखा जाता है जिस سے ग्र ही स्वार्वव. जानकारिक सर्विकल कैंसर यानि गर्वासे के कैंसर के बारे में ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो के लिए लाइक शेर और सब्सक्राइब किजिए धन्यवाद